नमस्कार, मेरा नाम मंटू है और आप देखना शुरू कर चुके हैं dls education. आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कक्षा ग्यारहवीं के गणित के प्रश्नावली एक दशमलव तीन को आप कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और इसके पिछले वाले वीडियो यदि आप नहीं देखे हुए हैं तो वीडियो की प्लेलिस्ट से जाकर के आप वह वीडियो देखिए या उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी वह वीडियो पहले देख लीजिए, क्योंकि जब तक वह वीडियो आप नहीं देखे होंगे तब तक आपको आगे से कोई भी प्रश्न समझ में नहीं आएगा, क्योंकि उसमें हम आपको प्रश्नावली एक दशमलव एक, एक दशमलव दो को बहुत अच्छे से समझाए हैं और उसमें आपको जो भी बेसिक क्लास है वह बेसिक क्लास का भी वीडियो देख लीजिएगा। और आप जानते हैं कि पहला जो चैप्टर है वह समुच्चय से है, तो समुच्चय क्या है, समुच्चय के कितने प्रकार होते हैं, यह सभी वीडियो अपलोड है, तो वह वीडियो पहले देखिए तो ही आपको आगे से कोई भी प्रश्न समझ में आएगा। सो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर ऑन कीजिएगा, तो ही आपको आगे से कोई भी वीडियो हमारी मिल सकेगी और आपकी संपूर्ण तैयारी हम आपको इस यूट्यूब चैनल पे कराने वाले हैं, तो आपको डरना नहीं है। कुछ दिनों से क्लास बंद था क्योंकि आप सभी का एडमिशन चल रहा था, इसलिए क्लास बंद किए हुए थे, लेकिन अब क्लास फिर से हम शुरू कर दिए हैं आप लोग के आग्रह से। आप लोग बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर क्लास शुरू कर दिए, तो हमने क्लास शुरू कर दिया। तो आज के इस वीडियो में हम आपको प्रश्नावली एक दशमलव तीन के प्रश्न संख्या दो से सॉल्व करके दिखाएंगे, क्योंकि इसके पिछले वाले वीडियोज में हमने आपको प्रश्नावली एक दशमलव तीन के प्रश्न संख्या वन में जितने भी प्रश्न हैं, बहुत सारे प्रश्न हैं, उन सभी प्रश्न को हमने बता दिया है। तो वह वीडियो नहीं देखे हैं तो उस वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से भी जाकर के देख सकते हैं या आप अपने से भी प्लेलिस्ट में जाकर के वहां से आप वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल आइए बात करते हैं प्रश्न संख्या दो पे कि प्रश्न संख्या दो क्या कह रहा है, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न संख्या दो कह रहा है, या आप अपनी बुक को खरीदे होंगे तो आप अपनी बुक में भी देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है कि जांच कीजिए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य है। इसमें से आपको ये बताना है कि जो कथन दिया गया है क्या वह कथन सही है अथवा गलत है, और इसमें कुछ प्रश्न भी दिया गया है। लेकिन इसे सॉल्व करने के लिए और उस कथन को पहचानने के लिए आपको सबसेट के बारे में पता होनी चाहिए, यानी कि ऐसे सिंबल के बारे में आपको पहले से जो है वह पता होनी चाहिए। इस तरह का सिंबल आप यदि जानते हैं इस तरह का सिंबल के बारे में तो आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी। यही आपको सबसेट है, यानी कि उप समुच्चय है। इसके पिछले वाले वीडियोज में हमने आपको बता दिया है, तो वो देखे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। फिलहाल यहाँ पे भी हमने आपको एक बार और बता देते हैं, यहाँ पे एक बार और हम आप, आपको फिलहाल इस वीडियो में हम आपको सबसेट के बारे में बता देते हैं कि सबसेट क्या होता है। ध्यानपूर्वक सुन लीजिए, फिर बाद में वो वीडियो जाकर के भी देख लीजिएगा। देखिए सबसेट कहने का मतलब ये होता है कि दो समुच्चय दिया गया होगा और पहले समुच्चय का सभी अवयव अगर दूसरे समुच्चय में होगा तो वह सबसेट है, यानी कि ऐसा सिंबल का यूज हम लोग कर देंगे। लेकिन अगर पहले समुच्चय का सभी अवयव दूसरे समुच्चय में नहीं है तो वह समुच्चय उप समुच्चय जो होगा वह नहीं होगा, यानी कि सबसेट नहीं होगा, और उसमें हम लोग ऐसा सिंबल का यूज करेंगे, यानी कि सी के तरह बना करके उसमें बीच से काट देंगे तो यह हो जाएगा उपसमुच्चय नहीं है। अगर सी के तरह होगा तो उसे बोलेंगे कि यह उपसमुच्चय है, यानी कि सबसेट है। तो यही जो है हमको सिंबल पहचाननी है, यहाँ पे कथन जो है उसे पहचाननी है। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। पहला प्रश्न कह रहा है कि ए कमा बी, यानी कि एक समुच्चय ये दिया गया है और एक समुच्चय और दिया गया है B comma C comma A, और इसमें आपको बतानी है कि क्या यह कथन दी गई है वह सत्य है अथवा असत्य है। तो आइए हम इसकी जांच करते हैं। तो पहले समुच्चय में हम देख पा रहे हैं कि पहले समुच्चय में ए कमा बी दिया गया है और दूसरे समुच्चय में B comma C comma A दिया गया है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक जो समुच्चय दिया गया है, पहला जो समुच्चय दिया गया है उसमें के सभी अवयव समुच्चय दूसरे वाले समुच्चय में मतलब है, ठीक है। यानी कि अगर पहले वाले में हम देखें तो ए कमा बी है, तो दूसरे वाले समुच्चय में भी हम देख रहे हैं तो B comma C comma A है, यानी कि उसमें बी और ए दोनों है। तो कह सकते हैं कि यह सबसेट है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो है वह कौन से सिंबल का यूज होगा, तो यहाँ पे ऐसा सिंबल का यूज होगा। लेकिन यहाँ पे कौन से सिंबल का यूज किया गया है, तो आप देख रहे हैं इस तरह सिंबल का यूज किया गया है। तो आप कह सकते हैं आसानी के कि यह जो है असत्य है, ठीक है। यानी कि आपको बता देनी है कि यह एक असत्य घटना है, जो भी दिया गया है यह असत्य है, ठीक है। वही आपको बुक में कैसे लिखनी है, मतलब अपने नोटबुक में कैसे लिखनी है उसे ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे आपको लिखना है कि चूंकि समुच्चय ए कमा बी के प्रत्येक अवयव समुच्चय B comma C comma A का एक अवयव है, अतः ए कमा बी सबसेट जो नहीं दिया गया है, ठीक है, वह B comma C comma A जो है वह असत्य है, ठीक है। यही बात आप अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं या परीक्षा में आएगा तो आप ऐसा लिख सकते हैं, यही चीज आपको लिखनी है। लेकिन आपको हमने आपको समझा दिया कि कब सबसेट होगा और कब सबसेट नहीं होगा, ये आपने देखा। तो आप देख लिए, अब आसानी से आप जांच कर सकते हैं कि यह सबसेट है या सबसेट नहीं है। चलिए, तो अगला प्रश्न हम सभी का कह रहा है कि पहला समुच्चय है ए कमा ई और दूसरा समुच्चय है एक्स समुच्चय है सभी एक्स का, जहां एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर अक्षर है। इसे कैसे पढ़ते हैं इसे ध्यान से समझ लीजिए। पहले वाला जो अक्ष होता है उसे हम लोग पढ़ते हैं कि एक्स समुच्चय है सभी एक्स का, और दो जो यह बिंदु की तरह दिखाई देता है इसे हम लोग पढ़ते हैं जहां, और यह एक और एक्स है उसे बोलते हैं एक्स, ठीक है। यानी कि एक्स समुच्चय है सभी एक्स का, एक्स समुच्चय है सभी एक्स का, जहां एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर अक्षर है या स्वर है, ठीक है। और लोग इसे कई तरह से भी पढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी सही है। आपको जैसी पढ़नी है आप पढ़ सकते हैं, लेकिन हमने आपको बता दिया कि आपको कैसे पढ़ना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पहला समुच्चय में ए कमा ई दिया गया है और दूसरे समुच्चय में ये बात लिखी जा रही है कि अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर अक्षर है या स्वर है। तो आप यहाँ पे पहले इसे बनाइए, यानी कि दूसरे वाले समुच्चय में तो कोई कुछ दिया नहीं गया है तो इसे तो हमें निकालना होगा। तो अंग्रेजी वर्णमाला के एक स्वर अक्षर कह रहा है, तो अंग्रेजी वर्णमाला में स्वर अक्षर कौन होते हैं, तो आप कह सकते हैं कि ए होते हैं, ई होते हैं, आई होता है, ओ होता है और यू होता है, यानी कि ए ई आई ओ और यू होता है। तो यानी कि हम लोग का दूसरा जो समुच्चय निकल के आएगा वह दूसरा समुच्चय ए ई आई ओ और यू हो जाएगा। और इसमें पहले समुच्चय में क्या बोल रहा है, ए कमा ई बोल रहा है, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं कि दूसरे समुच्चय में जो है वह ए कमा ई उपस्थित है, यानी कि वह भी एक स्वर है। तो आप कह सकते हैं कि यह सबसेट है, यानी कि ऐसा सिंबल लगेगा। तो आप देख रहे हैं कि यह सिंबल सही लगाया गया है, यानी कि यह कथन क्या चीज है, तो सत्य है। बस इतना ही पहचान देनी है। अब तो फटाफट आप बता दीजिएगा, किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, आपको क्या लिखना है आप ऐसा लिख दीजिएगा, ध्यानपूर्वक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से कि अंग्रेजी वर्णमाला का स्वर ए ई आई ओ यू है, अतः ए ई जो है वह समुच्चय जो है आपका जो समुच्चय दिया गया है वह उप समुच्चय है। ये बात आप लिख सकते हैं कि अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर है, यह कथन सत्य है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न कह रहा है अगला कि पहला समुच्चय दिया गया है ए कमा दो कमा तीन, ये पहला समुच्चय है, और दूसरा समुच्चय दिया गया है एक कमा तीन कमा पांच। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए कि क्या यह सबसेट है या नहीं है। तो देख रहे हैं कि एक जो दिया गया है वह दूसरे समुच्चय में उपस्थित है, लेकिन दो जो दिया गया है वो उपस्थित नहीं है, और तीन जो है वह भी उपस्थित है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि दो जो है वह उपस्थित नहीं है, लेकिन सबसेट कहता है कि पहले समुच्चय का सभी अवयव दूसरे समुच्चय में उपस्थित रहनी चाहिए, लेकिन यहाँ तो नहीं है। तो इसे कह सकते हैं कि यह कथन क्या है, असत्य है। और वही बात आप अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा, कैसे लिखना है आप इसे ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल रहा होगा। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आप देख पा रहे हैं कि एक कामा दो कामा तीन जो है वह सबसेट है किसका, एक कामा तीन कामा पांच का। यह कथन असत्य है क्योंकि पहले समुच्चय का एक अवयव दो दूसरे समुच्चय के अवयव नहीं है। बस यही बात आपको लिख देनी है। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की कि अगला प्रश्न जो है दिया गया है उसमें क्या कह रहा है। तो अगला प्रश्न दिया गया है कि ए समुच्चय है, ठीक है, यानी कि पहला समुच्चय में केवल क्या है, ए है, और दूसरा समुच्चय में क्या है, ए कमा बी कमा सी है। तो आप देख रहे हैं कि पहले समुच्चय में जो अवयव है यानी कि ए, वह दूसरे समुच्चय में भी क्या है, उपस्थित है, इसलिए कह सकते हैं कि यह कथन क्या है, सत्य है। बस यही बात आपको लिख देनी है। ओके, चलिए आपको दिखा देते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे बात करते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की, लेकिन पहले दिखाई देते हैं तो ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि ए जो है ए जो हमको समुच्चय दिया गया है वह सबसेट है ए बी कमा सी का, यह कथन सत्य है क्योंकि पहले एकल समुच्चय का अवयव दूसरे समुच्चय का अवयव है। बस यही बात आपको लिख देनी है और ध्यान आप में आपको यही बात रखना है कि सबसेट कब होता है और सबसेट कब नहीं होता है। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की कि अगला प्रश्न जो हम सभी का क्या कह रहा है। तो यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे कह रहा है अगला कि ए जो समुच्चय है वह बिलोंग करता है किस में, ए कमा बी कमा सी है, ठीक है, सी में। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे उप समुच्चय की बात नहीं की जा रही है, यानी कि यहाँ पे सबसेट की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे जो है वह बिलोंग की बात की, की जा रही है कि यहाँ पे बिलोंग ये कर रहा है या बिलोंग नहीं कर रहा है। तो ध्यान से देखिए ये जो है यह बिलोंग नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है और क्या आपको लिखना है, ध्यान से आप यहाँ पे देख लीजिए। आपको इसमें लिखना है कि असत्य घटना है क्योंकि एक अवयव किसी समुच्चय सदस्य हो सकता है जबकि एक समुच्चय कभी भी दूसरे समुच्चय समुच्चय का सदस्य नहीं हो सकता है। अर्थात ए जो है वह बिलोंग कर सकता है समुच्चय ए कमा बी कमा सी, किंतु ए समुच्चय बिलोंग नहीं कर सकता है ए कमा बी कमा सी में। यानी कहने का मतलब ये है कि ध्यान से यहाँ पे समझिए, यहाँ पे भी आपको समझ में नहीं आया होगा, थोड़ी सी अच्छे से समझा देते हैं। यहाँ पे देखिए कह रहा था कि बिलोंग, तो देखिए यहाँ पे बिलोंग की बात कर रहा था तो यहाँ पे ए जो है वह समुच्चय की बात कर रहा था, तो समुच्चय जो है वह किसी दूसरे समुच्चय में बिलोंग नहीं कर सकता है, वह सबसेट उसका हो सकता है, लेकिन केवल ए की बात करे वह समुच्चय न हो, केवल ए रहे और ऐसे बात करे उसके बाद से कोई समुच्चय रहे तो वह हो सकता है, ठीक है। यानी कि यह समुच्चय में है। अगर ए के पहले ये मझोले कोष्टक का इस्तेमाल नहीं किया गया होता, इसमें बीच में ए नहीं लिखा गया होता तो यह कोई दिक्कत नहीं होता, यह बिलोंग कर जाता। लेकिन यह सबसेट में लिखा गया है इसलिए यह क्या हो जाएगा, यह बिलोंग नहीं करेगा, ठीक है। और बिलोंग क्या है क्या नहीं है आप पिछले वाले वीडियोस देखे होंगे तो आपको पता चल गया होगा। बस यही बात आपको बतानी है कि सत्य है या असत्य है, तो यह असत्य है तो क्यों असत्य है आपने यहाँ जाना। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया है, देखिए अगला प्रश्न कह रहा है, अगला प्रश्न थोड़ी सी लंबा है। चलिए बुक में आप देख रहे होंगे, प्रश्न देख रहे होंगे। चलिए तो प्रश्न कह रहा है कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x जो है संख्या 6 से कम एक समप्रकृत संख्या है। ध्यान ध्यान से देखिए कि क्या कह रहा है कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x जो है 6 से कम एक समप्रकृत संख्या है। 6 से कम, 6 से कम समप्रकृत संख्या क्या क्या होता है आप बताइए हमें, कमेंट भी हमें कर सकते हैं। चलिए और दूसरा समुच्चय कह रहा है कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x एक प्रकृत संख्या है, ठीक है, जो 36 को विभाजित करती है। क्या करती है, 36 को विभाजित करती है। आप अपने बुक में भी इस प्रश्न को देख सकते हैं कि यह प्रश्न क्या कह रहा है। तो आपको यहाँ पे पता यही चल रही है, ध्यान से देखेंगे तो इसमें कह रहा है कि छह से कम संपर्कित संख्या, और यहाँ पे कह रहा है कि x समुच्चय x हो, ठीक है, जहां x एक प्रकृत संख्या हो और यह छत्तीस से विभाजित होती हो, ठीक है, तहां तक आपको जाना है। तो इसका कहने का मतलब हो गया ये तो सबसेट होगा और इसमें सबसेट का सिंबल भी दिया गया है, यानी कि काटा नहीं गया है। इसका मतलब हो गया क्या चीज कि यह कथन जो है क्या है, सत्य है, ठीक है। तो आपको इसमें कैसे लिखना है आपने बुक में, तो उसे देख लीजिए ध्यान से। कह रहा है कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x संख्या छह से कम है प्रकृत संख्या है, और जिसके बारे में यदि हम बात करें, मतलब इसको यदि हम सॉल्व करें तो छह से कम प्रकृत संख्या, छह से कम जो है सम, सम संख्या की बात करें, सम प्रकृत संख्या, तो दो और चार निकल के आएगी। यानी कि पहले समुच्चय में बात करें तो पहला समुच्चय में क्या हो जाएगा, दो कमा चार हो जाएगा, ठीक है। और दूसरे समुच्चय की बात करें, कह रहा है कि x समुच्चय है सभी x का, जहां x एक प्रकृत संख्या जो छत्तीस से विभाजित करती है, तो यह तो छत्तीस तक जाएगा, यानी कि एक कमा दो कमा तीन कमा चार कमा छः कमा नौ कमा बारह कमा अठारह कमा छत्तीस हो जाएगा। यानी कि आप देख रहे हैं कि पहले समुच्चय में दो कमा चार है और दूसरे समुच्चय में एक दो तीन चार छः नौ बारह अठारह और छत्तीस है। तो आप देख रहे हैं कि दो भी इसमें सम्मिलित है और चार भी सम्मिलित है, यानी कि अब सबसेट है। तो यही चीज बताया जा रहा था। तो यह कथन क्या हो गया, तो यह कथन सत्य हो गया। बस आपको यही बता देनी है। तो आप समझ गए होंगे और इसके पिछले वाले वीडियोस देखे होंगे तो आपको कुछ भी करना नहीं है, आसानी से आप बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, अब उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, और वीडियो कैसा लगा हुआ है आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, जिससे हमारा मनोबल बढ़ेगा। और वीडियो को अभी तक अपने दोस्तों में शेयर नहीं किए हैं तो कर दीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर ऑन कीजिए। अब इसके आगे की वीडियोज़ में हम बात करेंगे तीन नंबर प्रश्न से कि तीन नंबर प्रश्न को कैसे सॉल्व कर, सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियोस काफ़ी लंबा हो चुका है तो हम नहीं चाहते हैं कि काफ़ी लंबा हो, लेकिन अगर आपका आग्रह होगा, मतलब आपका रिक्वेस्ट होगा कि नहीं आगे भी वीडियो बनाया जाए, मतलब ज़्यादा लंबा भी वीडियो हो तो कोई दिक्कत नहीं है, तो हम आगे से आपको लंबा लंबा वीडियो बना करके भी दे देंगे, जिससे कोई दिक्कत नहीं हो। बस आप जैसा कहिएगा वैसे हम चलेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को इस वीडियो को देखने के लिए। फिर मिलते हैं।